नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे SML Sartaj GS HG 75 truck के बारे में। Sartaj GS HG 75 7.5 ton GVW segment में आने वाला एक ट्रक है। सबसे पहले जानते हैं इस ट्रक के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस ट्रक को पावर देता है SLT6 BS6 engine. इस इंजन की डिस्प्लेसमेंट कैपेसिटी 3455 cc की है। ये इंजन 315 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। सरताज GS series cabin का फ्रंट डिजाइन काफी अच्छा बनाया गया है। फ्रंट साइड में है SML Isuzu का लोगो, सरताज GS और BS6 की बैजिंग भी यहाँ पर दी गई है। सरताज GS series में हेलोजन हेडलैम्प्स दिए जाते हैं और इंडिकेटर्स के साथ साथ रनिंग लाइट्स भी मिल जाते हैं। इस ट्रक में डे कैबिन मिलता है, जिसके बारे में आप आगे जानेंगे। ये है इस ट्रक का फ्रंट बम्पर, जिस पर फॉग लैम्प के लिए स्पेसिंग, टोइंग हुक और रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं और हॉर्न की पोजीशन सेंट्रल साइड में की गई है। डोर्स पर सरताज GS की स्टिकरिंग है, नीचे है साइड इंडिकेटर्स। इस ट्रक के टायर साइज की बात कर ले, इस ट्रक में 8.25 16 LT section के यानी 16 इंच के टायर्स दिए जाते हैं। कैबिन के पीछे है एयर फिल्टर और एयर इंटेक लोकेशन। इस ट्रक में 90 लीटर्स का फ्यूल टैंक और एक एडब्लू टैंक दिया गया है। Side under and protection guard भी इसमें लगा है और इसका एग्जॉस्ट कुछ इस प्रकार दिखता है। ट्रक के फ्रंट एंड रियर एक्सल पर लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन दिया गया है। रियर साइड से भी ये ट्रक काफ़ी अच्छा दिखता है। इस ट्रक में 12 फीट, 14 फीट और 17 फीट यानी कि 12 फीट, 14 फीट और 17 फीट लोड बॉडी ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। SML की ट्रक्स में हेलोजन टेल लैम्प्स का इस्तेमाल किया जाता है। रियर सेफ्टी को बढ़ाने के लिए 4 रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी इसमें दिए गए हैं और रियर साइड में रियर अंडर प्रोटेक्शन सिस्टम भी इसमें मौजूद है। ट्रक के रियर मोस्ट लेफ्ट साइड में न्यूमेटिक टैंक्स को माउंट किया गया है और यहाँ पर है इस ट्रक का spare wheel location. Plastic seat को डालने के लिए बॉडी पर हुक्स भी इसमें दिए गए हैं। इस ट्रक में 12 वोल्ट बैटरी सिस्टम लगा हुआ है। कैबिन को लिफ्ट आप यहाँ से कर सकते हैं। अब देखते हैं इस ट्रक के शानदार इंटीरियर्स को। इस ट्रक का कैबिन काफ़ी स्पेसियस है और इसका डैशबोर्ड डिज़ाइन भी भारत में मौजूद सभी ट्रक से अलग है और हटके है। कैबिन में 3 लोग आराम से सफ़र कर सकते हैं। इस ट्रक में analogue plus digital instrument cluster मिल जाता है, जिसमें RPM meter, oil temperature gauge, fuel level gauge और स्पीडोमीटर मिल जाता है। और सेंट्रल साइड में मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले दिया गया है, जिसमें air pressure, clock, temperature, odometer, distance to empty, voltage, gear position indicator आप चेक कर सकते हैं। स्टीयरिंग के लेफ्ट हैंड साइड में वाइपर्स, हजार्ड लैम्प और एग्जॉस्ट ब्रेक का कंट्रोल दिया गया है और स्टीयरिंग के राइट हैंड साइड में हेडलाइट्स और इंडिकेटर के कंट्रोल्स दिए गए हैं। डैशबोर्ड पर हेडलैम्प लेवल एडजस्टमेंट डायल है, नीचे ब्लोअर स्पीड एडजस्टमेंट नॉब है और यहाँ पर है इस ट्रक का 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन।
एंटरटेनमेंट के लिए कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम आपको इसमें मिल जाता है और इसके नीचे SOS and emergency buttons मौजूद है, जिनका इस्तेमाल आप आपातकालीन परिस्थिति में कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन्स आप यहाँ से चार्ज करेंगे। ब्लोअर वेंट्स का डिज़ाइन इस प्रकार है। ग्लोव बॉक्स में स्टोरेज स्पेस के अलावा फ्यूज लोकेशंस भी दिए गए हैं। ORVM के अपर साइड में LED dome light लगा है। धूप से बचने के लिए यहाँ पर दो सनवाइजर्स भी है। सीट के साइड में पार्किंग ब्रेक है और लोड बॉडी में देखने के लिए पीपिंग विंडो भी दी गई है। अब सुनते हैं इसका इंजन साउंड। दोस्तों, अब जानते हैं इसके कीमत के बारे में। इस ट्रक की एक शोरूम कीमत 14.5 लाख रुपए से शुरू होती है। ये कीमत आपके राज्य में ऊपर नीचे हो सकती है, इस बात को आप ध्यान में रखिए। और ट्रक के माइलेज की बात करें तो इस ट्रक का माइलेज 6 से 7 किलोमीटर प्रति लीटर का है। माइलेज बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे कि रोड कंडीशंस, ड्राइविंग बिहेवियर, तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आ सकता है। SML Isuzu company के ट्रक्स आज भी भारत के रोड्स पर शान से चलते हैं। लाखों कस्टमर्स के तरक्की में इस कंपनी के ट्रक्स साथी बने हुए हैं। अधिक जानकारी के लिए आप नज़दीकी SML dealership को विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको SML Sartaj GS HG 75 truck? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।